Hello guys, good morning to all of you. आज का हमारा टॉपिक है creative aspect of advertising. यानी देखो, हम सभी को पता है आज के टाइम में advertising किसी भी कंपनी के लिए, फर्म के लिए बहुत ज़रूरी है। यानी आपको की कोई भी नीड है, कोई भी प्रोडक्ट आप ख़रीदना चाहते हो, उसके लिए आपके पास इतने ऑल्टरनेटिव्स हैं कि अगर एक पर्सन advertising नहीं करेगा, एक कंपनी के बारे में किसी को नहीं पता होगा, तो ऐसा नहीं है उस प्रोडक्ट को कोई ढूँढने जाएगा कि उसके प्रोडक्ट भी हैं। जो अवेलेबल होंगे, जिनके बारे में उन्हें पता होगा, वो वही प्रोडक्ट को ख़रीद लेंगे। Advertising इतनी ज़्यादा ज़रूरी है, तभी तो आपकी जो इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं जो अच्छी खासी चल रही हैं, जिनकी सेल में कोई कमी नहीं है, स्टिल वो क्या करती हैं, हर साल इतने रुपए, इतना सारे, इतने करोड़ों रुपए एडवर्टाइजमेंट के ऊपर खर्च करती हैं, क्योंकि advertising ही एक अकेला ऐसा तरीका है जिसके थ्रू वो क्या कर सकती हैं, अपने पुराने कस्टमर को रिटेन करके रख सकती हैं और अपने न्यू कस्टमर को क्रिएट कर सकती हैं। आज हम इसी advertising के creative aspect की बात कर रहे हैं कि ये creative aspect का मतलब क्या है। देखो, advertising तो टीवी में इतनी आती है, न्यूज़पेपर में इतनी आती है, हर advertising हर कोई नहीं देखता, देखता है तो भूल जाता है, उस टाइम समझ भी आ जाए तो भी ख़रीदने जाएगा तब याद नहीं रहेगी। तो फिर ऐसी advertising का फ़ायदा क्या? आपने टीवी में advertising दे दी, सामने वाले ने देख ली, उसे कोई इंटरेस्ट नहीं आया, उसने उस बात को समझा नहीं, ख़रीदने गया तब उस बात को ध्यान नहीं रखा, इसका मतलब आपके advertising पे किया हुआ सारा खर्चा वेस्ट। तो creative aspect क्या बोलता है, आपकी advertising क्या होनी चाहिए? Creative. Creative का मतलब है कुछ नया उसमें होना चाहिए, कुछ इंटरेस्टिंग उसमें होना चाहिए, कुछ ऐसा होना चाहिए जो कस्टमर की एट अ टाइम अटेंशन लेके आए, उसको कुछ इंटरेस्टिंग लगे, कुछ ऐसा हो जो उसको इजीली याद भी हो जाए, जो वो जब प्रोडक्ट ख़रीदने जाए तब उसके माइंड में हो और वो क्या करे, उसके बेस पे आपके प्रोडक्ट को परचेज़ कर ले। यानी एक अच्छी advertising कौन सी होगी जो कि क्या होगी, इंटरेस्टिंग होगी, कुछ उसमें नया होगा, नोवल होगा, और वो क्या करेगी, आपके कस्टमर को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाएगी ताकि आपके प्रोडक्ट को वो परचेज कर ले। यही होगी एक इफेक्टिव advertising. और इसी टाइप की advertising को जनरेट करना, बनाना हमारा का कहलाता है Creative advertising यानी Creativity क्या होती है किसी भी चीज़ में, आप कुछ उसमें कुछ ऐसा करते हो, जैसे हम पेंटिंग वगैरह में बात करें कि आपकी क्रिए-, इतनी Creativity है इसमें, यानी वो क्या कर रहा है, कुछ अलग सोचने की पावर है। तो advertising में कुछ नया, कुछ इंटरेस्टिंग, कुछ ऐसा सोचना जो आपके कस्टमर के अटेंशन को ईजिली होल्ड कर पाए, उसे बोला जाता है creative advertising. Creative advertising हमेशा ऐसी होनी चाहिए जो आपके प्रोडक्ट से भी रिलेटेड हो और आपके कस्टमर से भी रिलेटेड हो। यानी ऐसी नहीं कि क्रिएटिव नया कुछ आपको लेके आना है, कुछ भी बेतुकी बात आप दिखा रहे हो, यानी ऐसी चीज़ें दिखा रहे हो जिसका आपके प्रोडक्ट से कोई रिलेशन ही नहीं है, वो Creativity नहीं चाहिए। Creativity ऐसी होनी चाहिए जो आपके प्रोडक्ट की जो मेन Features हैं, जो उस आपके प्रोडक्ट को आपके कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट से अलग करती हैं, ऐसी हो, कस्टमर के अकॉर्डिंग हो, यानी जो कस्टमर के सूट करे ऐसी हो, जो आप ऐ-, जिसको आपके कॉम्पिटिटर हैं इजीली कॉपी ना कर पाएँ और जो इजीली याद रखी जा सके, ऐसी advertising आपकी होनी चाहिए। इसी के लिए कंपनीज क्या करती हैं, यूएसपी को यूज़ करती हैं, यानी यूनिक सेलिंग प्रीपोजिशन, यानी वो कुछ ऐसा नया लेके आती हैं जो किसी ने अभी तक यूज़ ना किया हो और ऐसी और उसको लोगों को पसंद भी आ जाए। अगर एक बार कोई कंपनी यूएसपी बना लेती है, यूएसपी बनाना इजी काम नहीं है, आपको बहुत रिसर्च करनी पड़ती है कि आपके जो पहले से किसी ने किया भी ना हो, आपके प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग भी हो, कुछ यूनिक इंटरेस्टिंग भी हो, जिसको याद भी रखा जा सके, सभी चीज़ों को फॉलो करके प्रोडक्ट की फीचर भी ऐसी लेनी पड़ेंगी जो कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट में ना हो, ताकि वो आपकी चीज़ को कॉपी ना कर सके, उसके बेस पे बनाती हैं। एक बार ये बन जाए और चल जाए तो आप इसको सालों तक यूज़ कर सकते हो। जैसे सबसे कॉमन विक्स की एड में जैसे बोलते हैं, विक्स की गोली लो खिच खिच दूर करो, वो क्या है, उनकी यूएसपी है। कोई भी विक्स की advertising बना, एडवर्टाइजमेंट बना ले, उसमें वो, वो लाइन ज़रूर यूज़ कर देते, क्योंकि वो लाइन उनकी चलती है, सबके मुंह पे चढ़ी हुई है, जीवन के साथ भी जीवन के बाद भी सुनते ही एल आई सी, कुछ मीठा हो जाए कैडबरी, यानी कुछ ऐसे वर्ड हैं अगर कोई बोल देना हमारे माइंड में ऑटोमेटिकली कंपनी का नाम आ जाता है। ये उनकी एक creative advertising थी, एक यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन थी जो उन्होंने क्या कर दी है, अपने कस्टमर के माइंड में बिठा दी है। जैसे ही ये वर्ड आएगा अपने आप उनके प्रोडक्ट का नाम आ जाएगा। इसी को बोलते हैं हम creative advertising. Creative advertising बनाना हर किसी के बस की बात नहीं है। ये जो काम करते हैं मेनली हम एड एजेंसीज के जो क्रिएटिव एक्सपर्ट्स होते हैं, यानी जो आपके कॉपी राइटर होते हैं, जो आपके लेआउट डिज़ाइनर होते हैं, कॉमर्शियल आर्टिस्ट होते हैं, वो इस काम को करते हैं। यानी स्पेशल पर्सन होते हैं जो आपकी कॉपी को बनाएंगे। कॉपी कौन सी, जैसे अगर टीवी में बना रहे हो तो कौन रिकॉर्डिंग करेंगे उसकी प्रॉपर, मतलब क्या क्या उसमें होना चाहिए, न्यूज़पेपर में है तो उसमें क्या लिखा जाएगा। कॉपी राइटर्स होंगे, लेआउट डिज़ाइनर होंगे, लेआउट यानी कैसा दिखेगी वो, उसको डिज़ाइन करेंगे। कुछ एक्सपर्ट्स होंगे, कॉमर्शियल आर्टिस्ट होंगे, जिनकी इमेजिनेटिव स्किल का कॉम्बिनेशन होती है आपकी creative advertising. जब भी एक creative एडवर्टाइजमेंट बनाई जाती है तो सबसे पहले इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है, यानी सबसे पहले किसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट होगी, कस्टमर के बारे में भी और प्रोडक्ट के बारे में भी। कस्टमर की एज क्या है, देखो आप बच्चों को अपनी तरफ अट्रैक्ट अलग तरीके से करोगे और बड़ों को अलग तरीके से, यानी आपका प्रोडक्ट बच्चों का है तो आप वहाँ पर उनके अकॉर्डिंग आपको कार्टून्स वगैरह यूज़ करने पड़ेंगे। बड़ों को अगर आपको अट्रैक्ट करना है तो आप कार्टून नहीं दिखा सकते, आपको उनके अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। यानी सबसे पहले हम कस्टमर के लिए इन्फॉर्म के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे कि वो इनकी किस एज के हैं, उनकी इनकम क्या है। लो इनकम वाले होंगे तो पैसे रेट के अकॉर्डिंग वो डिसाइड करते हैं, हाई इनकम वाले स्टेटस देखते हैं, लग्जरी देखते हैं, तो उनके अकॉर्डिंग देखना पड़ेगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देखनी पड़ेगी, प्रोडक्ट कैसा है, कस्टमर के साथ साथ प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन देखनी पड़ेगी, यानी प्रोडक्ट में क्या क्या Features हैं, कंपटीशन हमारा कितना है वो भी देखना पड़ेगा, कौन कौन से इसके कॉम्पिटिटर हैं। यानी आपको क्या करनी पड़ेगी, सबसे पहले एक creative advertising बनाने के लिए सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी पड़ेगी। उसके बाद एक बार आपने इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर ली, फिर हमारी होगी थिंकिंग प्रोसेस, यानी जो इन्फॉर्मेशन आपने कलेक्ट की है उसके बारे में सारा सोचा जाएगा और आइडियाज़ जनरेट किए जाएँगे कि इस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन के बेस पर कौन-कौन से किस किस टाइप की creativity हम बना सकते हैं, यानी क्या-क्या आइडियाज़ हमारे पास हैं। और लास्टली उनका वेरिफिकेशन होगा, क्योंकि देखो कोई भी advertising बनाना सस्ता काम नहीं है। यूएसपी आपने बनाई है और उसको लॉन्च कर रहे हो, कोई छोटी बात नहीं है। आपको क्या करना पड़ेगा, एकदम से पूरे मार्केट में डाल दोगे उसको तो और उसने कोई रिजल्ट नहीं दिया तो बहुत ही पैसा वेस्ट हो जाएगा। मान लो आपने करोड़ों रुपए खर्च कर दिए और advertising all over the India या फिर मान लो दो चार कंट्रीज़ में लॉन्च कर दी तो और वहाँ से रिज़ल्ट कुछ नहीं आया। रिज़ल्ट कुछ नहीं आया का मतलब है जो आप बताना चाह रहे थे कस्टमर को वो बात समझ नहीं आई, वो अट्रैक्ट नहीं हुआ, तो आपका सारा पैसा वेस्ट ना हो, इसीलिए कंपनीज क्या करती हैं, पहले एक टेस्ट मार्केट यानी एक छोटे से एरिया को सिलेक्ट करती हैं और वहाँ पर उस ऐड को लॉन्च करती हैं। अगर वहाँ पर वो ऐड डिज़ायर रिस्पॉन्स देती है, यानी कस्टमर को जो आप बताना चाह रहे हो वो उसको अंडरस्टैंड कर पा रहा है उसी फॉर्म में और उसका इफेक्ट उसके ऊपर दिखाई दे रहा है, ये बात श्योर होने के बाद ही वो क्या करती हैं, पूरी मार्केट में उस ऐड को लॉन्च करती हैं।
ठीक है, तो मेनली ये तीन स्टेप प्रोसेस होती है आपकी। इंफॉर्मेशन कलेक्ट करो, उसके इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग आइडिया जनरेट करो और फिर जो आइडिया Final हुआ है उसे वेरीफाई करो। शॉर्ट में अगर हम बात करें, Creative Advertising एक ऐसा एस्पेक्ट है advertising का जो क्या इस बात पे फोकस करता है कि आप यूनिक, नोवल और एक डिफरेंट advertising थीम अपील रखो, यानी एक अलग थीम हो आपकी advertising का, जिससे क्या हो आपकी जो advertising है वो इफ़ेक्टिव हो सके। वैसे देखो Creative aspect के बारे में भी लोगों की अलग-अलग थिंकिंग है। कुछ मानते हैं कि अगर क्या है आपकी ऐड क्या है ईजिली लोगों को समझ में आ जाती है तो वो क्रिएटिव है। कुछ कहते हैं कि सिर्फ आप वो ऐसी है कि आपके ब्रांड को याद करने में आपको हेल्प करे तो भी वो क्रिएटिव है। कुछ कहते हैं कि क्रिएटिव सिर्फ तभी मानोगे जब क्या हो जाएँगी आपकी सेल उससे इंक्रीज होंगी। वो अलग-अलग एस्पेक्ट हैं, अलग-अलग पर्सन अलग-अलग सोचते हैं, बट एक्चुअल में क्या होना चाहिए, आपकी creativity ऐसी होनी चाहिए जो कुछ यूनिक भी हो और वो आपकी एफिशिएंसी से भी लिंक करती हो, यानी एक्चुअल में उससे आपकी सेल्स बढ़नी चाहिए, तो, तो ही आप क्या मानोगे कि एक्चुअल में आपकी advertising creative थी, उसका इफेक्ट कस्टमर के ऊपर आया है। Creativity कैसे डालनी है, लोगों को हंसा के डालना है, हंसा के खरीदने के लिए मजबूर करना है, रुला के करना है, कैसे करना है वो डिपेंड करेगा उस creativity पे। हम भी एडवर्टाइजमेंट देखते हैं टीवीज़ वगैरह में, कुछ advertising ऐसी होती है जो देखने में एकदम से मज़ा आता है, लेकिन सोचते हैं था क्या, यानी कुछ खास लगती नहीं है। कुछ ऐसी होती है जो पंद्रह बार भी आ जाएँ तो हम उसे देखने के लिए तैयार होते हैं, और कुछ इतनी बोरिंग होती है कि फिर आ गई ऐड। तो उसी चीज़ को मैनेज करना कि आपकी ऐड कैसी होगी, कस्टमर को कैसा फील होगा जब वो आएगी, उसी को बोला जाता है उसका Creative aspect. अभी हमने बात की कि Creative Advertising है क्या, और अगर आपको कुछ यूनिक सेलिंग आइडिया बनाना है तो आपको इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, थिंक करना है, वेरीफाई करना है। अब हम बात कर रहे हैं क्रिएटिव डिज़ाइन प्रोसेस के बारे में। क्रिएटिव डिज़ाइन का मतलब है, देखो वैसे तो जो हमने बात की सेम बात ही है कि आपको ये डिसाइड करना है कि आपकी advertising में आपको क्या कहना है, यानी आप कस्टमर को क्या बताना चाह रहे हो और उस बात को आप कैसे बताओगे, यानी मैसेज क्या देना चाह रहे हो। मैसेज भी ऐसा होना चाहिए जैसे अभी हम बोल रहे थे, जो समझ भी आए, छोटा भी हो, यानी बहुत ज़्यादा देर कोई एडवर्टाइजमेंट देखना पसंद नहीं करता, और उसका इफेक्ट भी जाए। और उसी बात को फिर कहना कैसे है, टीवी के थ्रू कहना है, इंटरनेट के थ्रू कहना है, न्यूज़पेपर के थ्रू कहना है, किस तरीके से कहना है, उसका डिसाइड करना, यही दो क्वेश्चन आपके कंसीडर होते हैं। व्हाट टू से में मैसेज में बोल, बोलना क्या है, यानी मैसेज का कंटेंट क्या होगा, अपील क्या होगी, यानी आपको हंसाना है, रुलाना है, क्या करना है, लॉजिक देने हैं या फिर उनकी फीलिंग्स को कंसीडर करना है, ये सारी चीज़ें वैसे अभी हम डिटेल में आगे एक्सप्लेन करेंगे नेक्स्ट वीडियोस में।
स्लोगन क्या रखना है, ये सारी चीज़ें आपकी what to से में कंसीडर होंगी। दूसरा आपका how to से यानी मैसेज का फॉर्मेट क्या होगा, लेआउट कैसे होगा, कैसे आप उसे कहोगे, ये सारी चीज़ें how to से में कंसीडर होती है। जो क्रिएटिव टास्क होता है advertising का, वो मेनली आपकी जो कंपनीज होती हैं वो किसको देती हैं, एड एजेंसी को देती हैं। क्यों देती हैं? क्योंकि देखो एक कंपनी खुद से इतना ज़्यादा, अगर वो बहुत बड़ी है तो अलग से डिपार्टमेंट रख सकती है, अलग से क्रिएटिव एक्सपर्ट्स वगैरह को रख सकती है, अदरवाइज़ खुद के लिए उसके ये काम मुश्किल हो जाता है, इसलिए वो एड एजेंसी को रखती हैं। एड एजेंसी के पास या तो खुद के क्रिएटिव पर्सन्स होते हैं यानी क्रिएटिव टीम होती है, या फिर कई बार एड एजेंसी भी क्रिएटिव स्पेशलिस्ट को हायर करती है, यानी ये काम बाहर से करवा सकती है। क्रिएटिव स्पेशलिस्ट कौन-कौन से हो जाते हैं आपके? Copy writer, artist, director, layout designer, ये सारे जितने भी मतलब पर्टिकुलर एड टीवी में है, रेडियो में है, न्यूज़पेपर में है, उस चीज़ पे डिपेंड करेगा कि कौन-कौन से पर्सन होंगे, ये सारे यहाँ पर कंसीडर होंगे। मेनली जब आपकी creative advertising बनाई जाती है तो सबसे पहले आपके advertising के ऑब्जेक्टिव डिसाइड होते हैं। जो हमने ऊपर प्रोसेस पढ़ी थी वैसे तो वो भी यही चीज़ थी, लेकिन वहाँ पर तो हम सीधा आइडिया के ऊपर पहुँच गई थी कि आपको आइडिया बनाना है तो उसके लिए इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करो, बट वो आइडिया किसके बेस पे होगा कि सबसे पहले आपके advertising के ऑब्जेक्टिव डिसाइड होंगे। सेकेंडली आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट करोगे अबाउट जो अभी हमने बोला था customer, product and competitor. Information मिल गई, उसके बाद आइडियाज़ जनरेट होंगे, यानी जनरेशन होगा नए नए आइडियाज़ का। आइडियाज़ जनरेट होने के बाद उस आइडिया जो एक बार जनरेट होगा उसको अप, उसके लिए अप्रूवल ली जाएगी आपके मार्केटिंग मैनेजर से एंड advertising मैनेजर से। दोनों को दिखाया जाएगा कि उन्हें पसंद आएगा या नहीं। अगर उन्हें पसंद नहीं आएगा तो हम आगे नहीं जा सकते, सबसे पहले उन्हें पसंद आना चाहिए। जो अगर उनको आपका आइडिया पसंद आ गया तो देखो पहले सारी चीज़ थोड़ी हो जाएँगी कि पहले आप शूटिंग वगैरह सब कुछ कर लोगे और फिर उनको दिखाओगे, पहले तो सिर्फ आइडिया बताओगे ना। अगर उन्हें आइडिया पसंद आ गया तो उसके बाद क्या होगा, मैसेज बनाया जाएगा, यानी मैसेज का कंटेंट बनाया जाएगा, फॉर्मेट बनाया जाएगा, उसकी advertising की डिज़ाइनिंग की जाएगी, यानी सारा काम advertising के ऊपर किया जाएगा। और लास्ट में कॉपी की टेस्टिंग होगी, यानी वेरिफिकेशन की जाएगी कि अब वो ऐड अगर लिमिटेड एरिया में चला के देखा जाएगा कि अगर वो वहाँ चल जाती है फिर सब जगह लॉन्च कर दी जाएगी।
ये सारा काम किया जाएगा और इन सब काम को करते हुए गवर्नमेंट के जो रूल्स हैं, यानी जो लीगल रेस्ट्रिक्शंस हैं, उनको भी ध्यान रखा जाएगा कि हम गवर्नमेंट के किसी भी रेगुलेशन के अगेंस्ट ना जाएँ, ना ही किसी और के स्लोगन हेडलाइन को कॉपी करें, ना ही हम कोई ऐसा चीज़ advertising में डालें जो गवर्नमेंट अलाउ नहीं करती। इसके साथ साथ जो आपके जेम्स वेब योंग हैं, कौन है? जेम्स वेब योंग, उन्होंने एक और बात बोली है इसी बार creativity के बारे में कि हम ये बोल रहे हैं कि आपको क्रिएटिव पर्सन्स लाने हैं, तो ऐसा नहीं है कि क्रिएटिव पर्सन कहीं और से आते हैं, वो भी नॉर्मल पर्सन्स ही होते हैं, और ना ही ये है कि सिर्फ लिमिटेड पर्सन है जिनके अंदर creativity स्किल होती है। जेम्स वेब का कहना था कि कोई भी पर्सन है क्रिएटिव हो सकता है, उसे सिर्फ कुछ steps फॉलो करने की ज़रूरत है अपने आप को क्रिएटिव बनाने के लिए। वो steps अगर वो फॉलो करता है तो कोई भी पर्सन क्रिएटिव सोच सकता है। एक बार हम उन steps को भी डिस्कस करेंगे कि, कि कोई भी क्रिएटिव आइडिया को बनाने के लिए किन किन steps को फॉलो करना पड़ता है। जेम्स वेब योंग जो कि यूएसए के हैं, उन्होंने कहा था कोई भी पर्सन क्रिएटिव बन सकता है इन steps के थ्रू। फर्स्ट स्टेप है उनका इमर्सन। इमर्सन का मतलब होता है put yourself into the problem, यानी कि अगर किसी को creative advertising बनानी है तो सबसे पहले पूरी प्रॉब्लम समझनी पड़ेगी, यानी हमें क्या मैसेज देना है, उसके लिए क्या चीज़ें हमें कंसीडर करनी है, यानी किस वजह से हमारा प्रोडक्ट कम बिक रहा है या जो हम किस चीज़ पे फोकस करना चाह रहे हैं वो चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। कंप्लीट आपको उस पर्टिकुलर चीज़ के अंदर इन्वॉल्व होना पड़ेगा, तभी आप क्या कर पाओगे, आइडिया जनरेट कर पाओगे। उनके अकॉर्डिंग अपने आप को कंप्लीट प्रॉब्लम के अंदर डालने का मतलब है advertising के के रिगार्ड में कि आप क्या करो, पूरे इन्वायरमेंट को स्टडी करो, यानी economic, political, social, legal, demographic, product, जितना भी आपके पास वो डाटा है वो भी स्टडी करो, पूरा इन्वायरमेंट। कस्टमर को स्टडी करो, कस्टमर की एज क्या है, इनकम लेवल क्या है, जेंडर क्या है, एजुकेटेड कितना है, कॉम्पिटिटर के इंफॉर्मेशन कलेक्ट करो, यानी कॉम्पिटिटर का प्रोडक्ट क्या है, उसमें हमसे क्या अलग है, क्या खासियत है। अपने प्रोडक्ट को पूरा स्टडी करो कि आपके प्रोडक्ट में अलग क्या है। आप ये सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए प्राइमरी सोर्स का यूज़ भी कर सकते हो और सेकेंडरी सोर्स का भी यूज़ कर सकते हो। प्राइमरी सोर्स का मतलब है कि आप उसी इंफॉर्मेशन को खुद जाके कलेक्ट करो, यानी आप मॉल्स में जाओ, स्टोर्स में जाओ, कस्टमर से बात करो, खुद उस प्रोडक्ट को यूज़ करके देखो ताकि आपको उस प्रोडक्ट के बारे में पता चले। या फिर आप सेकेंडरी मेथड्स का यूज़ कर सकते हो, यानी कुछ फर्म्स होती हैं जो स्पेशली यही काम करती हैं डाटा कलेक्ट करने का, उनसे ले सकते हो, न्यूज़पेपर से उठा सकते हो, यानी मीडिया वगैरह से उठा सकते हो, कहीं से और से डाटा उठा के भी यूज़ कर सकते हो। मोस्टली advertising Creativity हम एड एजेंसी को देते हैं, तो एड एजेंसी खुद की भी अपनी एक डिपार्टमेंट रखती हैं जो क्या करता है, रेगुलर बेसिस पर ये डाटा कलेक्ट करता रहता है। यानी इमर्शन स्टेज में सबसे पहले सारा डाटा कलेक्ट किया जाएगा regarding customer, product, competitor, environment, ताकि हमें सारी प्रॉब्लम का पता चल सके। दूसरा स्टेप होगा हमारा Digestion. Digestion का मतलब है कि जो हमने इमर्शन स्टेप में इंफॉर्मेशन कलेक्ट की, अब हम क्या करेंगे, उसे अंडरस्टैंड करेंगे। यानी do homework and think and rethink. यानी जितना भी डाटा आपने कलेक्ट किया है उसके ऊपर काम करो और उसके बारे में सोचो। आपने जितना डाटा कलेक्ट किया होगा सारा आपकी advertising में हेल्प नहीं करेगा, एक बार तो सारा इकट्ठा हो जाता है, उसमें से जितना इररिलेवेंट डाटा है उसे हटाओ, जो रिलेवेंट है उसे ग्रुप्स में डिवाइड करो कि ये कस्टमर से रिलेटेड है, ये इस बात से रिलेटेड है, ये इस तरीके से बेनिफिट हो सकता है। यानी पूरे को स्टडी करो ताकि आप क्या कर सको, एक राइट मैसेज डिज़ाइन कर सको। अगर आप अच्छे से सारी बात को नहीं समझोगे तो चांसेस हैं आप गलत मैसेज डिज़ाइन कर लोगे जो आपका बहुत लॉस करवा देगा। यानी सब उसके बाद हम Digestion करके सारी इन्फॉर्मेशन को समझ लेंगे। एक बार इन्फॉर्मेशन को समझ लिया, उसके बाद होगा आपका Incubation, यानी look at the problem with a subconscious mind. यानी जो बात आपको जो इन्फॉर्मेशन पता चली है उसके बेस पर आइडियाज़ जनरेट करोगे। सबकॉन्शियस माइंड, कॉन्शियस माइंड का मतलब होता है कि आप आइडिया सोच रहे हो, साथ के साथ उसे कंपेयर कर रहे हो किसके क्या फ़ायदे हैं क्या नुकसान है। आपको वो नहीं करना है, आपको फ्रीली आइडिया सोचना है। अगर आपको कोई आइडिया अधूरा है, अधूरा भी सोच सकते हो, यानी ये नहीं है कि पहले पूरा सोचो कि इसमें क्या होगा, क्या पता वो अधूरा आइडिया ही दो अधूरे आइडिया मिलके किसी आइडिया को पूरा कर दें। यानी जो जो एक बार दिमाग में आ रहा है सबको लिखते जाओ, यानी फ्री माइंड से कि आइडिया दूसरे आइडिया से जो पहले सोचा था उससे अच्छा है या बुरा है, फ्रीली जो जो माइंड में आता है सबको नोट डाउन करते जाओ बिना ये सोचे कि रिजल्ट क्या होगा। उसे हम बोलते हैं Incubation. Incubation होने के बाद होगा illumination, यानी बर्थ ऑफ एन आइडिया।
जो हमने मल्टीपल आइडिया सबकॉन्शियस माइंड से Incubation स्टेज पर सोचे होंगे, उन्हीं को, उन्हीं का यूज़ करके क्या किया जाएगा, एक Final आइडिया डिसाइड किया जाएगा। जो डिफरेंट इनकम्प्लीट आइडियाज़ होंगे उनको कंप्लीट करके, सबको कंपेयर करके आप एक पर्टिकुलर आइडिया जो क्रिएटिव हो, यूनिक हो, ओरिजिनल हो, इफ़ेक्टिव हो, उसको क्या करोगे, सिलेक्ट कर लोगे, यानी आइडिया जनरेट हो जाएगा। एंड लास्ट है आपका रियलिटी वेरिफिकेशन, यानी जो आइडिया जनरेट हुआ है उसे एकदम से पूरी मार्केट में ना ले जाकर आप उसकी रियलिटी वेरिफिकेशन करोगे, यानी एक टेस्ट मार्केट में उसे लॉन्च करके देखोगे कि वो आइडिया जो है एडिक्वेट रिस्पॉन्स जनरेट कर रहा है या नहीं कर रहा है, यानी जो आप बताना चाह रहे हो, जो आप चाह रहे हो वो काम वो कर रहा है नहीं कर रहा है। अगर वो नहीं कर रहा होगा तो हमें दोबारा सोचने की ज़रूरत है, अदरवाइज़ हम क्या करेंगे, उसे पूरी मार्केट में लॉन्च कर सकते हैं। तो क्रिएटिविटी इन advertising का मतलब क्या हुआ कि हमने एक ऐसा आइडिया जनरेट कर लिया जो यूनिक होगा, मेमोरेबल होगा, आपकी सेल्स को बूस्ट करने में हेल्प करेगा, जिसको आप लंबे टाइम तक यूज़ भी कर सकते हो। यही था आपका क्रिएटिविटी इन advertising, कि आप advertising में कुछ नया लेके आओ, कुछ अलग लेके आओ जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन की हेल्प करे। जो आगे है कि इसमें कंटेंट कैसे डिसाइडेड होंगे, कॉपी कैसे बनेगी advertising की, वो सब हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.